ओम वंदेग्वा मात्रमित्रो भाई बहन के पावन पर रक्षा वंधन का आज हमने उत्सव मनाया मेरे भाई भाई भावी भत्तीजे सब इखटे हुए थे एक भाई नहीं हो पाया मैं कारण बताऊंगी आपको उसका भी तो यह मेरे बड़े भाईया भावी हैं मेरे बड़ बड़े भाईया की चोटी बेटी लेके खड़ी है ना यह मेरी बड़े भाईया की चोटी बेटी है यह भी अभी आएंगे सब लाइन से आएंगे क्योंकि हमारे हाँ ऐसा नहीं कि खले भाई को राखी बांदी जाती है भाई के साथ भावियों को भी राखी बांदी जाती है और हमारे तो एक नया चलम भी है कि भाई भतीजिया भतीजे सब को राखी बांदी जाती है तो मै आज मैं इसलेगा ना अपने पूरी परिवार से आपको मिलवाने वाली हूँ और एक भाई जो नहीं आ पाया है ना जैसा कि मैंने कई बार आपको बताया है हम अपनी माता पिता के तीन बच्चे हैं चोथा मुझसे छोटा है वो मेरी मौसिकर लगा है वैसे पर मैं जीते नह है कर रही है यहां सच्चाइह मेरे लाइफ के थो हां तो उसके जो मेरे मौसिकर लगा है ना मेरा भाई है पर वो मेरी मा ने गूर्या उसानुसर पर वो दोनों परिवारों के छाब से चलता है इसलिए उस परिवार में किसी की ě chegou गई थी अभी कुछ आठ एक दिन हुए थे तो उसने राखी बांदों को मना कि उसने रक्षा बंधन को राखी नहीं बन पाईगी तो बहुते हैं जन्मास की नहीं बन पाईगी ठीक है भाई अब उसके बाद ये कुछ पैर चुने जा रही थी तो मैं भावियों से पैर नहीं शुवाती हूँ क्योंकि हमारे भाई भावी कितने भी बड़े हो वो बहनों के पैर चुते हैं पर मैं ग्रह लक्षमी से पैर नहीं शुवाती तो इसलिए मैंने बोले आज की दिन तो बनता पर मैंने मना किया उसके बाद ये मेरी सबसे बड़ी भीती जी ये दिख रही है जैसी ये बच्छपन से ही ऐसी मतलब बच्छपन में जो ये बहुत छूटी थी ना तो इसका वजन हर महीने में के किलो बढ़ता था और ये खाने पीने में भी माहिर है और पहले मुझे मैं इसको लेके घुमती है तो उसने मुझे अपनी बिटाया कि आज अब हुआ तो मैंसे डबल है पजन के अनुसर पर हां बहुत प्यारी है ये लेक्छरर बन चुकी है इसने अभी प्रभी के सब्मेट की है बड़े भीया की बड़ी बटी गरीमा तिवारी और ये आपको अगली जो आरी है गोप बड़े की बुआ हो जी हां ये मेरी भतीजी है तो ऐसी स्थिती है हमारी ये मेरी दूसरी भतीजी मलब छोटे भाई की बड़ी बेटी आपने जो दो भाई देखे ना बड़े भाई की बड़ी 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 चोटे बड़ी बड़ी गोपाली और आप बारतालाप हमारी चल रही है, अब वो मैंने आपको इसलिए नहीं सुना है, क्योंकि आपको आधी बात है, समझ में नहीं आने वाली है, वरना मैं वो भी आपको सुना देते, और ये है बड़े भाई की छोटी बेटी, दोनों भाईयों की दो-दो बीटियां है, बड़े भा शैली तेवारे, और ये बहुत ही, मतलब बहुत चंचल रही है, और बहुत प्यारी है ये भी, ऐसे मुझे बेटियां बहुत प्रियां है, पर मुझे ईश्वर ने बेटा दिया, वह बात दूसरी है, तो, पर क्या है ना, बेटियां देके बड़ा मन करता है, और ये खाने बभाली के तरशक है, और मेरे दर्शेखे वह सब को जानते हैं यह जानमी तीवारी मेरी छोटी बती जी और इस से छोटी है छोटे भाइकी बेटी पर वह नहीं है यहाँ पे तो हमारे हैं कहा ना हमारे बच्चे सब पहले मैंनके लिए कपड़े लेकर आती थी कि अपनी मन पसंद से कपड़े पह जो बच्चे ना यूज़ करें ऐसी चीज़ बच्चों को नहीं देनी चाहिए तो मैं कुछ और चीज़े करने लग गई हूँ तो इनको राख्यू का बड़ा शौक होता है सब को है वो बड़ी बाली के जो गले में गया था बहुत धीरे से तो मैं का हां मेटा धीरे से तो वो कह रही थी वो उसको जादा लग गया क्योंकि ये लड़किया हमारी बहुत कम चीज़ें खाती है ये गोपाली जैनमीन की डाइट जो ना बहुत कम है हां वहीं हमारे बड़ी भाई की बच्चियों की डाइट बहुत अच्छी है मलब एक टुकी तो दिखी रही है दूसरी भी कम नहीं है और बस हमारे परिवर में ये चीज़ें और हां गोपाली का फोटो शेशन नहीं हुआ पाया था ठीक से पहले तो गोपाली फिर से फोटो शेशन के लिए गए तो बोला ना आप देदी दर्शाव को तो आपको पताईए के बई हां इनकी क्या स्थिती चलती है और ये है प्रशांत मेरा बच्चा जिसको आप कई बार मिलने की सोचते हो में रसे कई बार अपने का अपने बेटे से मिल बाई यह है मेरा बेटा और इसकी राखिया जो है ना पूरे साल भार रेती है पिचले साल के 5 और 5 राख्या भी बंधी हों है और ने राखिया कभी तोड़ता नहीं है हाँ भी कहीं कुछ बहुत हो जाए कुछ ऐसा हो जाए तो निकालने ही पड़ जा तो बात अलग है वरना पहले छोटा था तो राखी बंधवाता नहीं था अब ये दोखो राखी बांगे कलाई कितनी गोरी और वैसी हो गए क्योंकि वहाँ धूप नहीं लग पाती है तो ये पहले क्या ना राखी पर तिलक नहीं होता था कि मेरे में बहुत छोटी थी मतब शायद में छोटी कोंगी तो आठेक साल की आठनाओ साल की रहेंगी तब मेरे चाचा गुजर गए थे हाँ जो एक्स्ट्र धागा हो था ना राखी का वह काटने के लिए भावी वह लाई थ और यह क्या है ना मैं केमरा ठीक से पकड़ नहीं पाई हमारे भाई भी देहनों को मिठाई खिलाते हैं यह कि पहले एक बार पांचे साल के डील हो गई थी भाईया मैं आपको खिलाओंगे आप मुझे खिलाना कोई मिठाई ऐसी थी जो बच्चों का जिल लग तो अब आदत नहीं है इस तरह से ब्लॉक करने का अदत नहीं है तो यहां गोपले आपको दिख नहीं पा रही है मैंने प्रयास अपना किया था पर शायद मैं कहीं गडबड हो गई और वह मैं दिखा नहीं पा रही है आप उसका पर हां का ना जब वो अभी बैठे की तो पता चल दिया जाता है और यह दोखो हमारे यह के जो बच्चे है ना आपने देखें के व्लॉक्स के भाई कितना हमारे सारे बच्चे बहुत प्यार से रहते हैं हमारे बच्चे आपस में कहते हैं एक दूसरे की जान है और यह सारे बच्चे ऐसे ही हमारे और मेरी यह गुपाली की स्थिती ऐसी है कि इसको बिना कोई जब तक जोड से ना उठाई जल्दी उठती नहीं है लेकिन है मेरे पेटे के लिए कुछ भी करने को तैयर हो जाते एक दिन इसको मुंबई जाना था मेरे बच्चे को तो मैं उठाने गई तो बोलती है उसके पास ही सो रही थी वहा उसकी राथ को तब भी उठती नहीं थी उसकी सित्य ऐसी है इतना प्रेम है इन भाई बहनों में उसके बाद यह तीसरी बड़े भया की छोटी बेटी और कहा ना उनके व्लोग सलते हैं और मुझे वो आपको परिवार से मिलना चाहते थे इसलिए मैंने इस ट्रेक काई वीडियो मैं प्रियास करूँ कि बना लूँ ये मेरा बेटा है और इसने दूसरी बार तीसी बार बता लिए न हां कि बही कहते है न कि अपने बच्चे पर सप्को गर्व होता है और ये लौ कर र रहा है और इसको 75% स्कॉलर्शिप इसने में चल रहे है और आप अच्छा है और दूसरी बात करने में बहुत अच्छा है ये बहुत मीठे तरिके से बोलता है ये किसी इसी को भी कहते हैं ना कि बूटल बूतार लेता है तो यह अच्छे काम करता है बहुत प्यारा है और क्या बताओं इसका जो पूरा डीरल है ना एकदम इसके पापा जैसा है इसकी आखें माथा मेरे जैसा लगता होगा आपको आप देखेंगे तो पता चलेगा लेकिन क्या ह जिसमें पापा को जो बलता है इसलिए वह स्थिती है इसकी क्योंकि हमारे तीनों के माथे चोड़े मेरे हजबन की माथा चोड़ा था हम दोनों का भी है और इन दोनों की तो मतलब ऐसे बनती है यह बहुत छोटा छोटी थी ना जानवी तब ऐसा फोटो जानवी का लिया गया था मतलब एक वह जैसे लाल ड्रेस बहना था ऐसा लग रहा है तो वह भी डोली में उठा के विदा करने जा रहा है तो वह एसे उठाना बहिया और यह सारी बहने और भाई के साथ और यह मेरे बिटी की बाहें बहुत बड़ी हैं तो कहीं से भी कहीं भी पहुंचा ले डीटा तो यह दोनों अ भाई बया लगते हैं जब आया देखो पता चलता हैं दोनों भाई ब consumo है और चहरे से लिघ ये जैसे फोटो लगते हैं उसके बाद ये गोपाली की हमारे या क्या आदत है इन लोगों की इसके साथ ये शराद करते है इसके साथ ये एकाक पीटे के लिम करते हैं मेरे बटे का नम ऐसे प्रशान्त है पर मैं उसको घर में शान बढ़ती हूँ तो शान के साथ वो नहीं हरकते होती है पर हाँ इसके साथ हो जाती है तो अपनी इनाग विचारा बचाता फिरता है और उसके बाद ये देखो हमाय बोला ना इगोपाली सबसे छोटी है बढ़ी पर सबसे छोटी है किक्रिक्षि की भी वो कहती है बढ़ा ये मेरा छोटा भाई है क्या बात करते हो और ये गोपाली हैं उनकी कमी तो है पर उनसे में हम मिलने तो गए थे लेकिन क्या है ना वहां फोटो वगर नहीं प्यूंकि माहौल उतना अच्छा नहीं था तो काम करते हैं नहीं बना और कुछ चीज़ें याद भी नहीं आते हैं उसमें फिर जो हम बात ही कर रहे होते हैं तो उसके बात य और कुछ ऐसे ही चीजें मैंने अपनी भष्थीजीं को भी कहीं ये देखिये जिनू को जिनू बहतिवारी नाम है इसका फॉन को जीनु कंई कहते हैं जीनु को मिने कहा था कुछ बात हमारे दीच में चल रही है तो मैं उसको कहा और यह मेरे मेरे मिणुड़ी को राखे बान हैं को कि हमारे ऐसा मना तरह कि बड़ी भतीजी के दो नाम है, बगे सब केक नाम है, पर हाँ शैली का शैलू हो गया, जानू हो गया, हाँ जानू, ऐसे जब बोलते तो कोई आसपास वाला हील जाते हैं, भले कि इसको बोला रहे हैं जानू, और उसके बाद ये मेरे बड़े भेया, और हमारे दोनों, मेरा बेटा, मैंने बतीजा, और आभी सब इन से मिली चुके वापस, तो अब क्या होता है, दिरे से ये सारे उठ जाएंगे, मतल्द आगे वाले तो उठ जाएंगे, उसके बाद कुछ और भी होना है, क्या है ना, ये मस्ती चलती रहती है, चिला रहे थे, बच्चों को लड़ और ये मेरे लिए, तो मेरे लिए, उसके बाद राखी हो गई ये, उसके बाद हमारे घर की एक जो मस्ती होती ना, घर में, सब के पैर वगर रहे चुना, वैसे मेरे बेटे को तो केवल दीदियों के पैर चुने है, मामा, मामी के हमारे पैर चुए नहीं जाते हैं, और ये ये चो होता है प्रोग्राम ऐसे उनमें बड़ो हमारे परमपरा के भाई भाई सबके पैरशुता है, बहने कितनी भी छोटी हो भाई उसके पैरशुगा है, ये मेरी माँ बेटे यह सामने बस उनको वैसे सामने नहीं आना था पर हां वो बैठी हुई थी अब यह चोटे भाई ने बड़े भाई को ठालिया है जो मानव है ना कुणाल वह मेरे बैटे से गरी 5 साल चोटा एक से 5 साल कें चोटा और हमारा केक आया था क्योंकि मिठाई नहीं लाए मिठाई के कि बहुत बेटी तो कुछ घर में बनी थी उसके अलाबा यह भातीजीया मेरी केक ले थी और हमारे के काटा नहीं गया चमस से वैसे जैसे के थे लिया गया और देखो किसे ने काटा नहीं पर दे तो उमुली से खाटा गया था चुली उमुली डप से बढ़े सब क्यों हु पर उमुली से लेके पहली बार दो खाएगे उसके बच्चमच उठाएगे और क्या है ना कि जब ही लोग कुछ खाने बैठते हैं तो उसी मस्ते ही में बैठते हैं और अभी तो कुछ चल रहा है कि भाई गाएट की हो मैं क्यूकि मेरी जो बड़ी भतीजीया ने जो मूती बस तुम जैसे लोगों को बिवकूप बनने को मेरा बेटा उसको समझा आ रहा है कि क्या होता डाइट का अब मैं आपको सारी बात सुना नहीं सकते सुनाओंगी ना तो बहुत लंबा हो जाएगा और आप बोलोगे कि क्या चर्चा चर्च क्या आपको समझ में बाते आएं और अब मुझे टैचोल इसलिए को एक आदत पढ़ गई है कि हां बई कि हां कुछ उसको देखना नहीं पड़ता है अब ही कह रहा था बात बतीजी इंको पाली बता रही थी कि वह कभी कर दो कहता है कि और मेरी हो जाती है मैंने उसको कभी नॉर्मनी ओवर्टिंग करते न रहता है इस तरह से जीवन वो एक आपना बाइनिश्य जीवन चला लेता है और यह सब घर की मस्ते चलते रहे उसके बाद जो घर में तेहवार मनतें उसमें जो चीजें और बगर बनता है मैंने वाली वीडियो में कुछ चीजें दिखाई थी अब यह जो है नमित्रो ये म मेरे कहते हैं कि कई बार माने और रिष्टे बहुत उपर होते हैं जब यह जो बैठी हुई नहीं मेरी सबसे बड़ी भावी हैं वो बड़ी भावी हैं जो हां देखी यह सबसे बड़ी भावी हैं तो यह जो हैं हम जहां प्रभकों मेरे घर के ऊपर हम 32 नंबर में 36 नंबर मे और उसके बाद तब से हम जुड़े हैं, बीच में सालों हम लोग नहीं मिल पाई, क्योंकि दिल्ली हो गए, शिफ्ट हो गए थे, सुरत कानपूर से ले गए थे, पर उनको कुछ जमा नहीं, तो वापिस ये सुरत आ गए है, तो कुछ दिनों कले भावी को वरस्ते में कहीं म लगए थे, तो बात हुई तो फिर उन्हें मुझे बिलाया और मुझे जाना तो था ही, और मतलब एक कहते हैं कि बहुत सालों बाद हमारा आमना सामना हुआ, और एक बहुत अच्छा बता ब्रमना, हां, भये कि थोड़ा स्वास्ती बिगड़ जाता है, बादी को कभी हाट में हाट के वाल में छिद बताया गया था, जबकि वो नहीं था, दोक्र ने उनको फसाया था, वो बाद ने बता चला है, पर हां, उसमें उनकी हिल्थ बहुत बिगड़ गई, और उसके बाद हो कभी हैसल तो उबार नहीं पा रहे हैं, कहना कभी-कभी, यह बहुत सीधे इ इन लोगों में, मैंने इन में देखा दोनों भाईया भावी में, चुत्राइनां की चीज देंगे, मैं उनको बोले, मैं गरह लक्ष्मी से पैर नहीं चुआती, वो पैर चुने जारी, भाईया को तो मैं अच्छे से ठोक लेती, और यह मेरा बतीजा, आशू, इसको जब म मैं कम रही क्यों कि वो छोटा था, तब मेरे साथ, मेरे पास ही रहा है, और यह जब हुई थी, तब मैं दूर जले गई थी, तो मैं उतना इसके टेच्में नहीं आ पई पर हां, घर के बातरण से, वन्ता भाईया भावी से, और आशू से, उस बच्चे का नाम आशू है, यह इसका नम अग्रणी है, अग्रणी से नहां, आख्षितोष से नहां, बीपक से नहां, भावी का नाम इनोदनी से नहां, और यह थोड़ा सा मैंने अंती मात पिश ले लिया कि बई हां, यह हमारा एक उत्सव मन गया, और मित्रू, आप और क्या देखना चाते मुझे ब कॉ inan 맥ा झारा एक बाता एक की बढातारанич की बईयारियक, यह हमारा एक बाताए, यह हमारे तो षी का घउ अगता का एक